Good morning all the children. आज हम करेंगे वो एक्सरसाइज जो हमारी कल रह गई थी। पार्ट दो, कुल्फी की एक्सरसाइज जो हमारी इनकम्प्लीट थी, उसे आज हम कंप्लीट करेंगे। तो उसमें सबसे पहला प्रश्न है हमारे पास, पाठ में आए शब्दों के विलोम शब्द लिखिए। विलोम शब्द का अर्थ सबसे पहले हम जान लेंगे। तो विलोम शब्द का अर्थ होता है उल्टे अर्थ वाले शब्द। किसी भी शब्द का अगर हम कोई उल्टा अर्थ निकालेंगे तो इसका मतलब होता है विलोम। अब सबसे पहले हमारे पास जो शब्द दिया हुआ है वो है बाहर। बाहर का उल्टा अर्थ हम निकालेंगे तो क्या आएगा? अंदर। नेक्स्ट है हमारे पास खरीदना। खरीदना का उल्टा अर्थ क्या होता है? बेचना। अब है हमारे पास पास। अगर कोई चीज़ हमारे पास है और उसका हमें उल्टा अर्थ निकालना है तो हम क्या निकालेंगे? दूर। कोई चीज़ हमारे पास है और फिर हमसे दूर चली जाती है तो ये दोनों अलग अलग अर्थ हो गए और उल्टे भी। तो इसका मतलब क्या हो गया ये? ये हमारे विलोम शब्द हैं, यानी उल्टे अर्थ वाले शब्द। तो पास का उल्टा क्या हो जाएगा? इसी तरीके से दूर। इसके बाद है हमारे पास गंदी। गंदी का क्या होगा? साफ। मान लो कि आपसे मम्मा बोल रही हैं कि ये टेबल कितनी गंदी है, इस पर मत बैठो। तो क्या बोलोगे आप? मम्मा, ये मैंने अभी अभी साफ कर दी है। तो आपने दो, आपकी मम्मा ने एक सेंटेंस यूज़ किया और आपने एक सेंटेंस यूज़ किया। तो आपने दोनों सेंटेंस में देखा कि आ, आपने विलोम शब्दों का यूज़ किया, यानी कि एक शब्द का आपने उल्टा अर्थ निकालकर दूसरा शब्द प्रयोग किया। इसी तरीके से हम बहुत सारे शब्द पढ़ते हैं। और इसी तरीके से हमारा अगला जो शब्द है हमारे पास वो है खुशी। खुशी का उल्टा अर्थ क्या होता है? गम। खुशी का उल्टा अर्थ होता है गम। फिर है हमारे पास खराब। खराब का उल्टा अर्थ क्या होगा? अच्छा। अब हमारे पास प्रश्न नंबर दो है, उदाहरण देखकर शब्दों के वर्णों को अलग-अलग करिए। अब सबसे पहले हमारे पास दिया हुआ है, पहला शब्द है भारत। भारत में आप देख रहे हैं कि सबसे पहले भ लिखा हुआ है। उसके बाद हमने इनको क्या करना है, वर्णों को अलग-अलग करते जाना है। जैसे जो जो शब्द दिए गए हैं हमको, इनके सारे वर्णों को, हाँ यानी कि अक्षरों को हमें अलग-अलग करना है और इसकी मात्रा को भी अलग से दिखाना है कि हमने इस पे मात्रा लगाई थी, तो हमें पता लग जाएगा कि इसमें टोटल कितने वर्णों का यूज हुआ है। और हम इसको अलग कैसे करेंगे, जैसे भारत को हम सबसे पहले अलग करके लिखेंगे तो क्या आएगा, भ, भ के बाद प्लस करके आ, फिर आएगा र, फिर प्लस त, तो क्या बना, भारत।
फिर है हमारे पास पहन कर। पहनकर में आपने देखा कि कोई भी मात्रा नहीं लगी हुई है। आप सिंगल सिंगल वर्ड पढ़ेंगे जैसे प, ह, न, कर। तो पहन कर में आपने देखा कि कोई भी मात्रा नहीं लगी हुई है, तो हम उसको उसी तरीके से करेंगे। हम प लिखेंगे, फिर प्लस लगाएँगे, फिर ह लिखेंगे, फिर प्लस लगाएँगे, फिर न लिखेंगे, फिर प्लस लगाएँगे, फिर क लिखेंगे, फिर प्लस लगाएँगे और लास्ट में र लिख देंगे। तो हमारा क्या बन गया? पहन कर। अब है हमारे पास खराब। खराब में आप इसे तोड़कर कैसे लिखेंगे? सबसे पहले हमने ख लिखा, उसके बाद है र, र पे लगी है आ की मात्रा, तो हमें मात्रा नहीं लगानी है, सिर्फ हमें जिसकी मात्रा लगी हुई है हमें वो वर्ण लिखना है। तो हम क्या करेंगे? ख लिखेंगे, फिर प्लस लगाएँगे, फिर र लिखेंगे, फिर प्लस लगाएँगे, फिर आ लिखेंगे, क्योंकि आ की मात्रा लगी हुई है र पे, तो आ लगाया और फिर हमने क्या लिख दिया? ब, प्लस लगा के। इसी तरीके से हमारा बन गया खराब। अब है हमारे पास गला। गला, गला तो सभी लोग जानते हैं ना, गला क्या होता है। तो अब इसको हम तोड़ के कैसे लिखेंगे? ग प्लस ल प्लस आ, क्योंकि ल पे कौन सी मात्रा लगी हुई है? अ पे। ग पे कोई मात्रा नहीं है तो हमने ग के बाद डायरेक्ट प्लस लगा के ल लिख दिया, और ल के बाद आ की मात्रा है तो हमने प्लस लगा के आ लिख दिया। फिर है हमारे पास गाना। तो गाना में हमको क्या करना है? ग लिखा, फिर प्लस लगा के आ लिखा, फिर प्लस लगा के न लिखा, फिर प्लस लगा के आ लिख दिया। अब गाना में दोनों अक्षरों पर आ की मात्रा लगी हुई है, जैसा कि हमको दिख रहा है। तो हम क्या करेंगे? दोनों अक्षरों के बाद हमको आ की मात्रा नहीं लगानी है, हमें वो वर्ण लिखना है जिसकी मात्रा लगी हुई है। अब अगला शब्द है हमारे पास विद्यालय। विद्यालय को हम कैसे करेंगे? अलग अलग। सबसे पहले हमने लिखा व, व के बाद क्या दिया हुआ है? व पे ई की मात्रा। तो व के बाद हमको क्या करना है? ई की मात्रा नहीं लगानी है, हमको ई लिखना है। फिर उसके बाद हमको द लिखना है, द के बाद हमको य लिखना है। आप देख रहे हैं ध के नीचे जो छोटा सा निशान है उसे हम क्या बोलते हैं? हलंत बोलते हैं। ये भी एक, ये उन वर्णों के लिए यूज होता है जो बिना स्वर के होते हैं। आगे हमारे पास दिया हुआ है य। य के बाद आ की मात्रा लगा, आ लिखेंगे क्योंकि य पे आ की मात्रा लगी हुई है। फिर प्लस ल, फिर य। तो क्या बना ऐसे करके हमारा विद्यालय।
अब है हमारे पास भाषा की बात। भाषा की बात में जो हमारे पास पहला प्रश्न है, वो है, र का सही रूप लिखकर शब्द पूरे करिए। तो इसमें पहला जो हमारे पास हमको दिख रहा है, एक येलो कलर का बॉक्स बना हुआ है। येलो कलर के बॉक्स में दो बॉक्स हैं। येलो कलर के एक बॉक्स में जो र की मात्रा है वो नीचे की ओर है और एक जो मात्रा है वो ऊपर की ओर है। तो कुछ ही, कुछ शब्दों में र की मात्रा नीचे की ओर लगती है और कुछ शब्दों में ऊपर की ओर। तो हमें इसे किस तरीके से करना है? जैसे हमने देखा कि हमारे पास जो पहला शब्द हमारे पास एग्ज़ाम्पल के लिए दिया हुआ है, वो है प्रकाश। तो प्रकाश में प पे क्या लगी हुई है? र की मात्रा लगी हुई है। तो क्या बन गया ये? प्रकाश। अगर हम इसे र की मात्रा के बिना पढ़े तो ये बन जाएगा पकाश। तो प्रकाश तो कोई वर्ड होता ही नहीं है है ना? तो इसीलिए हम क्या करेंगे? प पे र की मात्रा लगा देंगे तो ये बन जाएगा प्रकाश। इसी तरीके से हमको जो अगला शब्द दिया हुआ है वो है पेम। अब पेम तो कोई वर्ड होता ही नहीं है तो हम क्या करेंगे? प पे र की मात्रा लगा देंगे तो बन जाएगा प्रेम। इसी तरीके से हमारे पास दिया हुआ है पिय। पिय क्या होता है? किसी को नहीं मालूम, क्योंकि पिय कोई वर्ड ही नहीं होता। तो हम क्या करेंगे? प पे र की मात्रा लगा देंगे तो बन जाएगा प्रिय। फिर हमारे पास है कोध। कोध कोई वर्ड होता ही नहीं है तो हम क्या करेंगे? क पे र की मात्रा लगा देंगे तो क्या बन जाएगा? क्रोध। अब हमारे पास है दूसरी वाली मात्रा र की, ठीक है? ये लगती है ऊपर की ओर। अब ऊपर की ओर जो मात्रा लगती है उसका स्वर हम पहले वाले वर्ण के बाद लेते हैं। जैसा कि आपको फ़र्स्ट एग्जाम्पल दिया हुआ है कर्म। हम इस वर्ड को पढ़ेंगे कर्म। अब हमने क्या देखा कि हम क के बाद ही र का साउंड ले रहे हैं, क से पहले नहीं ले रहे हैं, है ना? तो हम क्या करेंगे, इस तरीके से हम पढ़ेंगे तो क्या बनेगा, कर्म। अगला हमारे पास शब्द दिया हुआ है सूय। अब सूय तो कोई वर्ड होता ही नहीं है, तो हम क्या करेंगे, स य पे हम र की मात्रा लगा देंगे जो ऊपर की ओर है, तो क्या बन जाएगा, सूर्य। इसी तरीके से हम काय, जिसमें कि य पे हम अ की र की मात्रा लगा देंगे तो बन जाएगा कार्य। अब है हमारे पास गव। गव गव तो कोई वर्ड होता ही नहीं है, तो हमने व पे आ की र की मात्रा लगाई तो क्या बन गया, गर्व। अब हमारे पास है प्रश्न दो, जिसमें दिया हुआ है एक से अनेक बनाए।
मान लीजिए आपके पास कोई एक पेंसिल है, ठीक है? आपके पापा नेक्स्ट डे आपके लिए टेन पेंसिल्स लेकर आए तो आपके पास जो कल तक थी वो एक पेंसिल थी, लेकिन आज आपके पास अनेक पेंसिल हैं। तो कोई भी चीज़ एक से ज़्यादा हो जाती है तो वो अनेक कहलाती है। अब जैसे कि हमने देखा कि हमारे पास पहला शब्द है कपड़ा। तो कपड़ा का हम कपड़ा क्या होता है? एक हो गया कपड़ा। कपड़ा को हम क्या बनाएँगे? ज़्यादा तो बन जाएगा कपड़े। अब हमारे पास इस तरीके से दिया हुआ है कमरा। कमरा को हम एक से ज़्यादा करेंगे तो बनेगा कमरे कमरे। इसी तरीके से हम देखेंगे कि अगला जो शब्द दिया हुआ है वो है खुशी। खुशी का हम ज़्यादा करेंगे, खुशी को ज़्यादा बनाएँगे एक से तो क्या बन जाएगा? खुशियाँ। अब हमारे पास है बच्चा। बच्चा का जब हम ज़्यादा, बच्चा को हम जब ज़्यादा क्वांटिटी में लेंगे तो क्या बन जाएगा? बच्चे। इसी तरीके से बहुत सारी चीज़ें होती हैं। जैसे मैंने बोला उंगली तो एक उंगली इसका मतलब अगर हमने देखा कि हमारे जो, हमारे पास जो है, हमारे दोनों हैंड्स में कितनी फिंगर्स है? टेन है। तो हमने क्या बोला? अगर हम इनको टेन फिंगर्स ना बोल के उंगलियाँ भी बोल दें तो क्या हो जाएगा? ये एक से अनेक बन जाएगा। इसी तरीके से हम हर चीज़ को एक से अनेक बना सकते हैं। तो हमारी सेकंड चैप्टर की एक्सरसाइज कंप्लीट हुई।